अच्छाई और बुराई हर इनसान में होती है और इसका लिंक से, उम्र से कोई लेना दिना नहीं होता अगर फर्क होता है तो सिर्फ सोच में और हमारी सोच हमारे नियंतरन में होती है हम सब को क्या चाहिए? पैसा, शोहरत, प्यार देखा जाये तो सब की जरूरते तो एक जासी है, फिर तरीके क्यों इतने अलग? हमारी आज की कहानी नॉइडा की कहानी है, जहां कुछ लोगों की सोच और लालच की चलते, कई लोगों की अपनी जानगवानी पड़ी. क्या हो बेबे? रेडी ने वे वितत? रेडी माइ फूट. पंकच, मैंने तुझे कितनी बार बोला है मेरा पेमिन बढा दे, तु बढाते हैं नी? अब शूट टब होगा जब तु मेरा पेमिन बढा के सामने रखेगा. मिशाल, बाते हैं बाते हैं. पंकच, मैं आर्टेस चूट और मैंने अपना काम की. जब अच़े वियूज आते हैं, तो पैसा पी अच्छा ही मिलता है. जल्टेख. आपको रेड़ी. अधो टाम्पास मत कर. जाओ रेड़ी है. एल्ली बार. टाम्पास मैं बेचे. सुन्दर नगार पॉलिट्टेश्यों. हलो. सर्र, मैं बुल्षिन बंग्टोसे बोड़ीयों यहापने बच्छूट चेलरहे हैं. आप जल्दी या चाहिए आपको लो हलो जल्दी करो भई शॉट के लिए दिरी हो रही है और नीचे करो आँ चलो चलो रेडी रेडी जल्दी टाइम ने अभी एक्षिन अभी ख़ए वे क्या चल रहा है बाइए कटककका करो कि वखो शुटिंग के ले इस एक मेरा तिखाओ शॉट फिल्म की चल रहा है है ऐसे आप शूटिंग की रोख सते है एक मिन डूख सते है एक मिन डूखे शॉटिंग कर रहे ना आप मैरें रेंट पर बंगला लिया है यह आपको कोई जोगर रहा है एक मिनिट रुखिए जब शर्मिशन लेटर है सर मेरे पास शॉट फिल्म के लिए ऐसा रोग नहीं सकते आप यह परमीशन है हाँ शॉट फिल्म के नम पे पुट भी बना रहे हो शॉट फिल्म है सर जब शर्म उस मीता कता मैं छोदूंगा नहीं जब शॉट पर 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 तो अविदान रहता है नहीं तुम्हारा फिर से शुरू हो गया नातानपूरा इसलिए तुम इंड़स्टी सा उठी लेकिन तुम्हें तो सुबह सुबह मूट खराब करना एं राजिश राजिश तुम्हें कुछ से जादा कुछ सूचता है वे, डाजिश्वीरी, बात तो सुनो. इडियाट्या. गूर क्या रहे हो? क्या देख रहा था? बिंदो! जी, मैडम, कितनी पार मना किया है? इस आदमियों को यहां मतना आयकार? वो, घर में गैस कत्म होगे था, मैडम. तुम बच्चों का नाश्ता के लिए बलाया था. ठीक है, ब्रेकफास्ट, लांच्छ, डिनर, सब पैक करके देगाना. लेकिन यह आदमी मुझे यहां पर नहीं चाहिए. प्लीज, इसे यहां से बापस भेज. बहुत ड्रामा करती है तरी यह मैडम. एक तिन डाडियल की तरह इसका सर फोड़ दोंगा. इम मदन, बख्वास मत करें यहां पर. दबा लिए घर जा. तुझे बहुत मज़ात है. जब यह मैडम मेरी बेजती कर रही होती है. शूट! नाटक मत करें यहां. चुपचप से यह डबा ले और घर जा. बच्चे भूखे हैं. सुझे तो मैं बाद में देखता हूँ. और इस मैडम को भी. अपने दोनों हाथ आगे लाइए. यास. स्ट्रेट, लाइडाउन और लोक आप. उपर देखिए. और ब्रीव. आपके बैक स्ट्रेट होनी चाहिए. ओके गाइस, डान पॉर देखिए. कल के सेशन में मिलते हैं. हेल्दी खाईए, हेल्दी रहिए और योगा करते रहिए. बाई. आपको मेरा बड़्डे याद था? तुम मेरी सबसे पेस्ट किरायदार हो. एक बात बताओं, कसम्स. तुमसे पहले मेरे जितने भी किरायदार आए ना, तुमने मेरे घर का कबाड़ा कर दी. तुमने मेरे घर के दुप साव शुत्रा और सुन्दर गरका. Sanjay जी, किरादार जरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू जब तक रहरी हो ना, अरे? पाल सेशने मेरे जितने? जी. चलाँ. चलाँ. हापी बर्दे तु यूू। हापी बर्दे! थांक यू सो मच, अनू. इतना खर्चा करने क्या सदोर होती? वैसे भी तुझे अभी कोई मॉडलिं असाइंट्मेंन तो मिला नहीं. तो क्या हुआ? मिल जाएगा. पर तेरे जैसी फ्लाट में टूटने सभी नहीं मिलेगी. तुने मेरा इतना ख्याल रखाया है, इतना मेरा ध्यान रखाया है कि मेरे मॉम डाट ने भी मेजली असा नहीं किया. संटी कुल, बढ़ा, बैट. मुझे बता है कि मैं अभी घर से नॉड़ा ना, मॉडल बनने ही आए. अच्छा, अब केक काटें. अन्नु, सबकी क्या सुरूती? कॉर्टिगे! वाव, प्रेस? किलोर, तैंक्यू सो मच, अन्नु. अच्छा, सुन. वह वह अपने अच्छा लैंडलोड में क्या गिप दिया है, वह तो देखते हैं. किसे नहीं राप्पिं करके दिया है, बहुत महबबत है. वाव! तो बीटिफुल. इसको नाम हॉल में कॉफी टेबल पर रखते हैं. अरे नहीं, नहीं, पंका जीव, बेल तो तुम्हारी करवा दी है, लेकिन इस काम में बहुत लोगों को बहुत पैसा देना पड़ा है, और अगे भी इस केस में खर्चा बहुत होगा. मीता थीरी ऐसे मुझे बहुत नुक्सान रहा है, यह अच्छा नहीं किया तुम्हे, शोरूंगा नहीं मैं तुझे. Hey! Nidhi! मेरी फेवरेट योगा टीचर को पर्दे की ठीर सारी शुकापना है. Happy birthday Nidhi! Thank you so much ma'am, आप बहुत स्वीटो. And beautiful Vee. Ma'am, I love you so much. Aww, so sweet. Okay, what are your plans for birthday? My message doesn't see anyone in the evening. Why do you want to see it? Come home, we'll have dinner together, we'll celebrate birthday together. Done, ma'am, done! Okay then, see you tonight. Thank you ma'am. वैसे तो बहुत टाइम है आपके पास, किसी को भी घर पे डिनर पे बुलाने का, लेकिन खुद की खुद की भाती जी का एक फोन नहीं उठाती है आप. क्योंकि मेरी भाती जी को मेरी याद सिर्फ तब आती है, जब उसे पैसों की जरूवरत होती है. Right? और वैसे भी मेरे पासना तुम्हें देने के लिए एक पैसा नहीं है. पंग आ चुकियों तुम्हारे ड्रक्स की गंदी आदतों के वज़े से और गलात दंदों के वज़े से. Gaurat, मेरे रक्स की आगे, मेरे फिजून खर्चे, और तुम्हारे खर्चों का क्या, हर रोज एक नई जुल्डरी में फोटर खिंच के से वसल मीडिया पर डालती हो. वो खर्चे सही है. शरम करो एक ही रिडेटे हो तुम्हारी. ना होती तो जादा बहतर होगा. मरोगी तो, मरोगी अपने इन ही पैसों की वज़ास से. और तुम्हारे मरने के बाद, तुम्हारे सारे ये पैसे मेरे होजाए. तुम्हेखना. जादा ख्याले पुलाओ बनाने की जरूरत नहीं है. मरोगी ना तो सारे पैसे चैरेटल में देकर चली जाओंगी, लिक्किन तुम्हें एक पुटिक कौड़े लिए दोंगी. समझी. अच्छी. क्या वाम? क्या हुआ? पारम का पेसेज़ है? जाए, जित्त्री में खोशेश करो. मेरा पास मेरा पीच्छाए देक्च्छो. मेरे शादी से बाखकर इसले आएथी, जागी इस पारम्जेसे पुच्छ से शुटकारा में जाए, आपर नहीं. यह अभी भी आगया है, आपर बतला नहीं रहें के लिए. अन्नू, शान पुच्छा. बैट, बैट. अन्नू, हम कोई तरीका डूटते हैं, पैसे जुगार करने का. यह देखो. यह वाला नेकलेस एक रहुरा है? यह मैंने इक अपनी फिल्म में पैना था, और उस ताइम के काफी फेमस जूल्री डिजाइनर ने मुझे एक गिफ्ट किया था. वो भी रियल डाइमंड था. क्योंकि यह आपका दिवाना हो गया था ना? मैंने पढ़ा था मैंग्जीम में. नोट रियली. वैसे मुझे एक इंसिडेंट याद आ रहा था, वस्वन से जुड़ा वाम. पूझे, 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 जोन! पूझे, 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 निशान नहीं. वो बंगले के गेट के पास, सीसी टीवी कैमरा लगा था. अगर वो… पूझे, वो तो डमी है. पूझे, कोई फिजिकल या सेक्शिल असॉल्ट नहीं हुआ है. सबसे बहले बॉड़ी तुम ही ने देखी थी? मैडम, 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 मुझे बहुत मानती थी. अच्छा, फिर वो तुम्हें निकालना क्यों जाती थी? उसने तुम्हारी मेड एजंसी में कम्प्लेंड की थी, कि उसे एक नई मेड चाहिए. सब, मुझे इस पारे में कुछ भी नहीं मालूम. और तुम? तुम रात को काहा थे? वह साहब, मैं वाच्में की नौकरी करता हूँ. वह एक बिल्डर का खाली प्लॉट है, वहीं पे डुटी कर रहा था साहब. तो तुम्हें केसी ने देखा था? कि तुम डुटी पे हो या नहीं हो? साहब खाली प्लॉट है, लड़के आकर वहाँ पे कुछ कांड न करे, तुम्हें वाच्में का होना जरूरी है, साहब. मैं अकेला ही था. अकेला था? तो तु भी तो ये कांड कर सकता है ना? अपनी बीबी से चावी लेकर? हाँ? साहब, आप अम गरीब लोगों को परेशान मती थी. चावी मेरे लाब होट्डो लोगों के पास रहती थी. अब माड़क की भती जी मीता और राजेश महरा साब के पास. राजेश महरा, यानि माल्ती के पहले पती? जी. एक पुरानी फिल्म एक्रस का मर्डर हुआ है. ये मीडिया बहुत बवाल कर देगा. इस केस को जन्दी से जन्दी क्लोज करना पड़ेगा. सर, माल्ती की घर से इसका फोन मेला है, जिससे बहुत किछ पता चला है. माल्ती का अपने पती और प्रेडियूसर राजेश महरा से 6 साल पहले डिबॉस हुआ है. जिसके बाद राजेश ने एक यांग एक्ट्रेस आईशा से शादी कर लीगी. लेकिन सर, अगर मदन और बिंदू की माने तो राजेश का अब भी माल्ती के एक्स्ट्रामेरेटार तो चली रहा है. सर, इन फेक्ट मैंने अभी सोचल मीडिया पे देखा. माल्ती की घर से निकल ते लए राजेश की फोटो किसी ने सोचल मीडिया पे लीग कर दी. खास है, और राजेश ने माल्ती को मेसेज भी किया था. तुमने सही नहीं किया माल्ती, अपना रिष्टा फ्रेंज विद बेनेफेट्स वाला था. तुमने अपनी हत पार कर दी है, अब देखो मैं क्या करता हूँ. कुछ लोग ना रिष्टो की ऐसे जले भी बना कर रख देते हैं. यह मीता का क्या हुआ? मीता की पुरी इंफोमेशन निकाल ली, वो एक फेल्ड एक्ट्रस है. आजकल कुछ खास काम नहीं कर दी. माल्ती के बास आती रहती थी थी, पैसे मांगने की. माल्ती को जुल्री का बहुत शौक था. वो आए दिन अपने नए जुल्री इसके फोटोज अपलोड कर थी इस सोशल मेडिया पर. सरिया देखें. वेरी गुड. इन फोटोज को यूज करो और हर जगे सर्पलेट करो. क्योंकि जिसने ये जुल्री चुराई है उन्हें बेचने के भी कोशिश करेगा. और हाँ, वो मीता और राजेश उनकी सीडियार निगालो और उन दोनों का थाने बलाओ. आप अरंदे जान नहीं शकते हो. हमें ख़बर मिलीए माल्ती सिना का मुर्डर हुआ है. हमें स्टेट में चाहिए. सेर हमें जाने विजयां से मिल्ला है. सेर हमें जाने के लिए जाने के लिए आप अमारे साथ बने रहें. लो शुरू हो गया इस मीडिया का सरकास. तु ठीक है ना? तु ठीक है ना? गईमाच समझ. बच गई है. परण तुमने जो बोला, मैंने सब किया. आज सिर्फ चोरी की हुए थी, मार दे के नहीं. मेरे पास 20,000 रुपे निए 20,000 रुपे कहां से लाओगी मैं? नहीं है मेरे पास पैसे. बोलो, क्या करूं मैं? यह पता है कुम दोनों का जा रहे हैं? मालती सीना के कर पेना, वाज जोलिरी उसके पास. देखाया मैंने उसका प्रफाइल. मालती मैं उसे तुम्हारा के लिए नंदेना? मारना नहीं था, उस मुझे. शकल देख लिए उसने, क्या कड़ता है? और अच्छवा मार्दी असाली को. सुम्चुलरी नकली तुसके. क्या? इसका मालब संजी ना तु? मेरे वसुली पे तक पूरी नहीं हुए है. और शिकार अब तु मुझे ढूल के देगी. और जब तक मुझे मुझे शिकार नहीं हुलता, अन्नू मेरे साथ रहेगी. और पुलिस के बाद जानेगी सोची बिना तो समझ लेना. चाले. Sir! Rajesh Ji, आप पर सुमालती जी के घर क्या कर रहे थे? मेंज नो कमेंट. Sir, sir, sir. क्या आप आईशा जी को तलाग देने वाले हैं? आप अपनी एक्स वाइप के घर क्या कर रहे थे? Sir, क्या क्या है? Sir, क्या क्या है? Sir, क्या क्या है? Sir! Sir! Officer, मैंने मालती को नहीं मारा है. Got it. जो मैं गेट करना है वो तो करेंगी. पहले अपना गॉगल और अपना अटिटूट उदार के या टेबल पर रखें. अब पर हमारे सवालों के जवाब देजिए, सस्पेक्ट की तरह. 12 मार्च को आपने मालती जी को एक धुंकी भरा मैसेज भेजा था. और 12 मार्च की सुभह आपको उनके घर से निकलते वे देखा गया था. Explain. देखिए, मैं और मालती डिवोर्स के बाद से ही एक दूसरे के टश्में था. मुझे पता है, आइशा यंग है, डाइनमिक है. पर मालती मुझे खुश रखती थी. मुझे समझती थी. इसलिए मैं जब भी मुंबई से नोइडा आता था, उससे मिल लेता था. लेकिन कल उसने ये बात लीग कर दी. मुझे तो लगता है कि उसने ये जानबूच के लीग किया है. मालती जी और आप, इतने सालों से इस एड्जस्मेंट वाले रिलेशन में हैं, तो ये बात वो कल ही रिलीग क्यों करती? वह बहुत पज़से हो रही थी. कहीं आप से उन्होंने पैसे तो नहीं मांगे थे. क्योंकि हमने उनके बैंक स्टेटमेंट्स चेक्किये हैं, उनकी फाइनेशल कंडिशन कोई खास नहीं थी. इसके इलावा उन्होंने गेहनों का भी बहुत शॉक था. ये बात सबको पता थी. मैं आदला कि सोचल मीडिया पर भी वह इसे डालते थी. नहीं, नहीं, आफिसर. मालती जैसी भी थी, लालची नहीं थी. हाँ, ये जरूर है कि एक एच के बाद, हिरोइन्स को अच्छे रोल्स और अच्छा पैसा नहीं मिलता है. लेकिन वो अपनी लाफ से साटिस्फाइड थी. उसने अपने सारे असली जेवर बेच कर प्रॉपर्टीज में इंवेस्ट किया थी. और उनके रेंट से व अपना गुजारा चला थी. मैंने कई बार उसकी हल्प करनी चाहिए लेकिन उसने माना कर दी. मालती ये वो ही पैंडेंट है ना? जो मैंने तुम अपनी फर्स अनिवरसरी पर दिया थी. ये इसे नहीं बेचा मैंने अब तक. कौद इस्पेशल. मालती तुम चाहो था मैं हेल्प कर सकता हूँ. प्लीज राजएश. अब क्या तुमसे प्यार की कीमत मांगो? तुम मुझसे मिलने आ जाते हो यही बहुत हैनी के लिए. देखिये, आफिसर, मैं बहुत गुस्से में था. मुझे लगा कि वह बहुत प्सेसिव हो रही है. आप ही बताइए मैं उसे कैसे मार सकता हूँ. मैं तो आज भी उससे बहुत प्यार करता हूँ. अगर मालती जी को आपको इतना ख्याल था, तो फिर वो आपकी फोटो सोचल मीडिया में लिंक भी करेंगी ना? हाँ, अगर मान भी लें कि उन्होंने लिंक की थी, तो फिर आपकी पतनी, आईशा, उनको यह बात बिल्कुल पसंद नहीं आया होगी. क्यों? यह क्या कह रहे हैं? सर, वो शूट के लिए लंडन में, मेरा कली फोन पर उससे बहुत जगड़ा हुआ है. कल रात को आप कहा थे? मैंने आपको बताया है, मैं होटेल में था? और वहा से में सीधा शूट के लिए निकल गया है? ठीक है, फिलाल आप जा सकते हैं, लेकिन शेर छोड़ कर नहीं जाना है. थैंक यू, अफिसर. इस राजेश के स्टेटमेंट को वेरिफाइ करो, यह कितना सच बोल रहा है, अजूर. और सोशल मीडिया पर जो इसकी फोटो वाइरेल हुई है, जरा पता करो किसने डाली है? क्योंकि मालती के फोन में तो वह ने देखी नहीं. जरा आप फोटो के सोर्स का पता लगाओ. पता तो चले, कौन है इस सब के बीछे? हाँ, सार, आट पचे दो लड़की आई थी मालतीची के घर पे. शायद कोई पार्टी वाटी थी. आटो से आई थी, उनकी पास छुट्टे नहीं थी, तो वह मेरे पास लेने के लिए आई थी. कितने का? 2,000. थांकी यू. और कोई थाउन के सब? नहीं, सब कल मेरा बर्दे था, तो मैडम ने डिनर के लिए बुलाया था. मैं उनकी परसनल योगा ट्रेनर थी. तो तुम्हारे साथ तुम्हारी फ्रेंड भी तो वहां गई थी? कहा है वो? सर्व, वो उसका शूट है, तो मैंने उसे मेसेज कर दिया है. तुम्हारी जी की योगा ट्रेनर थी, तो इसलिए रोज आना-जाना होता होगा वहां? नहीं, सर्व, मैं उनकी ऑनलाइन क्लासेज लेती थी. कल पहली बार उने घर गई थी. तुम कितने बजे वहां से निकले? यह कुछ, दस बजे के आसपास वह जल्दी उठना होता है सुभा और अन्नो को भी जल्दी जाना था. तुम्हें माल्ती जी के घर में कुछ अजीब देखा? यह उन्होंने कुछ बताया हो अपने किसी दोस्त या दुश्मन के बारे में? सर, कल अम पहली बार मिले थे और अपनी योगा टीचर को वह इसब क्यों बताएंगी? सर, वह बहुत स्वीट थी. एक बार मुझे दो महीने का रेंट देना था तो उन्होंने दो मन्त की फीस एक साथ एडवांस दे थी मुझे. सर, अनु, अनु तु आगे, यह अनु है, हम साथ ही थे. हलो सर, आप लोगो को रात में निकलते वे किसी ने तो देखा होगा? मतलब आपने ट्रेवल किया होगा, वह यहली भाई? हाँ सर, देखा था ना, उस आटो वाले ने जिसने हमें घर चोड़ा था मालती माम के घर से. तब तक वह जिन्दा थी और उन्होंने हमें सी ओफ भी किया था. सर, एक मिनिट. एक मिनिट. कल मैंने सोशल मीडिया पर फोटो पोस की थी मालती माम के साथ. सर, लाइक भी किया साड़ी गया रहा बचे. चीक है. फिलाल, आप लोंग जाएए, ज़रुरत पड़ी तो दुबारा बुलाएंगा. यह, मीता का कुछ पता चला? सर, उसका फोन अभी भी स्विच्ट ओफ, उसका अड्रस पता करते हैं. जल्दी करो. मुने शक तो नहीं हो ना? नहीं परम, हमने पुलिस को कुछ नहीं पताया. पर ठीक, चला. अन्नु को घर जाने दो, पुलिस वालों को शक हो जाएगा. क्या शक हो जाएगा? हाँ? बोल देना बैफ्रेंड के साथ है. जब तक तु मेले शिकार डूंके नहीं लाती ना, अन्नु मेरे साथ रहेगी. हेचार. प्लीज हैप में, यह मुझे रात में, यह यह रात में मुझे… माना के निधियो और अनु को परम न अपने जाल में फसाया था, लेकिन एक मर्डर होने के बाद भी दोनों ने पुलीस को सच नहीं बताया. कारण… कारण था डर. डर एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, जिसके चलते हुए हम न चाहते हुए भी किसी क्राइम का हिस्सा बन जाते हैं. याद रखिए, सच छुपाना एक क्राइम करने जितना नुकसान दे है. सर, मैं राजेश की यलिवाई चेक थी, वो शूटिंग पर ही था, सोचल मीडिया पर शूटिंग स्टिल्स में हमने देखा, लेकिन सेच से पता चला कि वो बारा से सववारा के आसपास गायब हुआ था, और फिर दो धाई बज़े के आसपास वापस आया था. ज़रा पता करो या राजेश, बारे बज़े से धाई बज़े के बीच कहां गया था? सर्फ, सर्फ, मीता को लेया है, काफी दादर रक्स कर लिए, और उसके घर से माल्ती की कुछ जोयलरी भी मिली था. यह राजेश ने बताय था कि माल्ती की सारी जूलरी नकली है, अब यह पता लगाते हैं कि इस मीता को यह बात पता थी या नहीं? ओ, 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 यह बेचारी तो रो रही है, लगता है माल्ती जी के मरने का घम बरदाश नहीं कर भाई, इसे मेरे सारी की जरूरत है. अगर नीन्द खुल गई हो तो बताओ क्यों मारा अपनी आंटी को? मैं क्यों आंटी को मारूंगी? माल्ती जी के मर्डर के वक्त, तुमारे फोन की लोकेशन उनके घर के असपास की है, और हमें पता चला है, जब तुम्हारी आंटी ने तुम्हें पैसे देने से मना कर दिया था, तो राजेश मेरे का फोटो तुम्हें सोशल मीडिया पे लीग कर दिया था? हाँ, कारी थी मैंने उनके फोटो लिग, क्योंकि मुझे गुस्सा आगया, उन्होंने मुझे पैसे देने के लिए जोइन कार किया. तो पर उससरा आथ तुम्हां क्या कर रही थी, जब उनका मर्डर हुआ? बहुलो, पूजा. मॉलेगी? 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 मुझे वहाँ किसी ने बोला, कि वह मेरे हैंप करेगा, मुझे ड्रग्स देगा, अगर मैं उसके साथ वाननाइट स्पेंट करूँ कि तो. कॉन था वो? कॉन था? यहाथ नहीं, सर. तुमारी आंटी मालती की जुल्री मारे खर से बरामद हुई है. का मतलब जानती हो? प्राइम सस्पेक्ट बन जाती हो तो. जुल्री मिलने से कहां थाबित होता है? कि मैंने कून की आये? मुझे शूटिंग के ले जुल्री चाहिए थी, इसलिए उनसे मांगी थी. उनकी तो जुल्री उनकी तरह नकली थी. तो फिर तुमने उनसे पैसे क्यो मांगे? क्योंकि उनके बस थी, पर वो मुझे देना नहीं चाहती थी. और आपको पता है, उन्होंने अपनी सारी जुल्री, सारी प्रापटी और सारे पैसे किसके नाम कर दी है? किसके है? वो एनिमल चारेटी वारू के नाम, क्योंकि मेरी आंटी को लागता था. क्योंकि उनकी खुद की भाती जी, उन्हों कुटे बिल्लियों से भी जादा गई गुजरी है. मालती के सभी करीबी और रिष्टारों को पता था, कि मालती के पास जो भी जूल्री है वो नकली है. लेकिन फिर भी वो किसी ने गहने लूटे, कहीं उसके मर्डर को लूट पार्ट का मामला दिखाने के लिए तो नहीं? या फिर ऐसा भी हो सकता है किसी को सच मुच में नहीं पताता कि गहने नकली है, वो लूट पार्ट के इदादे से अंदर गुसा और मुर्डर हो गया. चर्मा, जितने भी हिस्ट्री शीटर से सब को ठाओ. Sir. Sir. Sir, ये लंडन भाग रहा तो. शेहर छोडने से मना किया था था ना तुमको? तेश छोड़ के जा रहा हो? Sir, try to understand me. She's my wife. वो मुझे डिवोर्स देदेगी. पहले ये बताओ, अपने सेट से दो घंटे कहां गाया थे तुम? Sir, मैं वो… Sir. वो वो नहीं, सीदा जीदा जवाब चाहिए मुझे. कहां थे तुम? Sir, मैं अपनी फिल्म की गर्ल के साथ. टेट नहीं भरता क्या तुम लोगों का? सच मुच में तुम्हारी वाइफ को तुम्हें टिवोर्स देदेना चाहिए. इनकी LBI कंफर्म करो, और से अंदर ही रखो. Get out, तुम्हे होना पड़ेगा यहांसे. यह मेरा घर है. पांच महीने का अग्रेमन अभी बच्चा हुए. अगर नहीं थरकत के बारे में पुलिस को बता दिया, सोचे तुम्हारा क्या हाला तुम्हारा थूँए. अए अपनी शकर में निकला यहांसे. अए अगरा यहांसे. इसलिए अए अगरा इसलिए के सभी इस्ते शिट्रस को एन रांड़ अप करने के लिए गूल को. अए. सलाम साब. श्यम्भू, पेक चाहला. तुच पता चले जुनेत. ने साब, कुई अपने हागा गैंग नहीं है. पर सारे ख़बर मिली. मद बदेश में एक बाइकर सुना ग्यांग हुआ करती थी. छे साल पहले सब पकड़े गए थी. और उनका एक बंदान वायडा में दिखा गया है. जीवन. वैसे वह तो अब जेल में होना चाहिए था. जीवन. शालिनी सिंह. 42 साल की. डिवॉसी भी है. पिछले सालिस का डिवॉस फाइनल हुआ था. अकेली रहती है. पैसे भी बहुत है. करल्यान चौक में बंगलो है. सब्वास. साला तो इतना एक्स्पोज हो चुगी है. एक कसमा नहीं आ रहा है. तो आप. मैरा सर्ग. साली ने मुझे थपड़ मारा. छोड़ूंगा तो नहीं. अब देख. कैसे तिरी इसत उतारता हूँ. शालनी के घर से दो गली आगे ऑटो रुकाना. फिर जाकर अंदर की गलीों से उसके घर पॉचना. वहाँ कोई CCTV नहीं है. और हाँ, अपना मोबाइल घर पे छोड़के दाना. अरे, नीदी, तुम? वह सौड़ी, मैं विना बताया आगए. इससोड़ी, आणा अदर. अरे, रेने दो. ऐसे ही आजाओ. तुड़ा पानी मिलेगा, क्या? बाहर बहुत करमी. तुम, बेटो, मिलेगे आती. अरे, मिलेगे ही आ रही थी. वो, थ्यास लगी थी, ना? आपका घर बॉत सुंदर, दिख्याएंगे क्या? या, श्यू. तो यह है मेरा बेड्रूम. अब मैं तुम्हें अपना मास्टर बेड्रूम देखाती हूँ. वोटिफुल आउजा. थैंक्यों सो मच. अच्छा, मैं चलती हूँ. अरे, नेदी, तुम्हारा कॉंटेक्ट नंबर तो देते जाओ. था कि मैं टैच्छ में रहे बाऊ? वो अच्छली, दो-तीन दिन पहले मेरा फोन चोरी हो गया. तो दो-तीन दिन में नया फोन आएगा. तब मैं आपको कॉंटाक करते हूँ. मैं आपको उतनी लिंक्ट भी भीज़ दूँगी. तो आप इस पी लिख दीज़ेगा जो आपको अच्छा लगी. डॉंट वरी नीदी, मैं अच्छा ही लिखूंगी. क्योंकि तुम बेस्ट हो. लाइ. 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 सार, मालती की मौत बारा तरीक के राथ साड़े-गरा से देड़ के बीच हुआ है. सार, किचन नेफ से गला काटा गया था. जगुदर बेन कड़ गया था. तो एक्सेसिव ब्लीडिंग के वज़े से मौत हुई है. और बॉडी पे कुछ श्रगल के निशान मिले है सार. घर के चाको का इस्तेमाल हुआ है. यह सीचीव फुटेज का क्या हुआ? सार, मालती के गर के गली के बार एक सीचीव कैमरा मिला है. आइम अफड़ के आसपास की फुटेज को चेक किया. नीदी और अनू के अलाव आप, वहां कोई और सस्पीशिय साथ में नजर नहीं आ है. और बाकी लोगों के मोबाल रेकॉर्ड चेक किया. सब लोगी मोबाल की लोकेशन अपने घर की थी. यह घर से आने जाने का कोई दूसर रास्ता भी है किया? नहीं सर, एक दोगार और है, फिर गली खतम हो जाती है. तो पुरे ऐसा कौन है जो हवा में आया और हवा में कायब हो गया है? जो पिष्लिवा अभी तरह हो अट्टो की नॉटम की नीची ही है. कुछ तो हाथ लगा? इस तो तुम्हारे वाज़ेस हुआ है. थैंक यू, मास्टर माइन. अब ये सब तो ठीक है, पर वो निधी, निधी अब जो चीची करेगी ना? जार्स, टेंशन मतलो. उसे एक दो हाथ और मार ले, उसके पाद तो पैसा ही पैसा. और चाकु भी हैं छोड़ दिया. लूट पार्ट किये सारे जेवर पैसे सब गायब है. अब आपे बर्ट. सर्व, अब निधी कर चेक किया. सरी भी पता चले कि वो दोपै को घर से निकली थी, और मार मी वह पस आई ही नहीं. सर्व, अनू. सच में क्या ये सारे मुर्डर्स निधी ने की है? सवाल सिर्फ हम करेंगे. कहां थी तुम? और निधी का है? सर्व, मैं पिछले तीन दिन से अपने वॉइपरिंट परम के साथ थी. अगर तुम्हारा इंचोरियों से कोई नाता है, तो अभी यहां बोल दो. बात में मौका नहीं मिलेगा. नहीं सर्, मेरे इंचोरियों से कोई नाता नहीं है. निधी ने मुझे पताया था कि उसे कोई लड़का मिलने आता था. और वो मुझे बोल देती थी कि तू प्लीज चेली जा. अब समझ में आ रहा है कि वह ऐसा क्यों करती थी. मैंने कुछ देंगे है, सर्. तुम्हें निधी का कोई कॉल आया या उसके बारे में पता चले, तो सीधी हमें कॉल करना है, इंफर्म करना है? जी सर्. फिलाल जाओ. यह लड़की जितनी सीधी दिखाय दे रही है, उतनी है नहीं. इस पर उसके बॉइफ्रेंड दोनों पर नजर रखों. और निधी के फोन को ट्रेकिंग डालो, और साधी जिस एरिया में लूट पाट हुई है, उन सभी एरिया के CCTV फोटेज दुबारा से चेक करो, निधी के पॉइंट और फ्यूँ से. देखो, उसके साथ कोई और भी नजर आता है क्या? सर्. शर्मा, जर्नस के साथिवा पत्ता है लगाओ, जो. सर्, इसे वीडियो देख्या, किसने इंटरंच पर अप्लोड किया, निधी के आए, कपड़ें बदलते हुई है. सब्सक्राइब निदी के घर गया था उसे लाने के लिए ये घर उसी का ही लग रहा है सब मतलब घर में किसी ने हिटन केमरा लगया हुआ है ज़रा इस वीडियो का सोर्स पता करें ये कौन कर सकता है सर मैं तो यहां दो महीने पेले शिफ्ट तो यूँ आप नो आइडिया सोर्स पता लगाया है आई-पी अड्रेस तेरे कम्प्यूटर का है और वो हाइड ड्राइब बनामत कर लिए ये वीडियो तूने ही वाइरल कि थी ना बोल बोल हमने इसका सोर्स पता लगाया है आई-पी अड्रेस तेरे कम्प्यूटर का है और वो हाइड ड्राइब भी बनामत कर लिए आमने बहुत पसंद करता था वह ऐसे नहीं मान रही थी तो मैंने सोचा कि उसका वीडियो बना लेता हूं तो उसे ब्लैकमेल करूंगा को और सर और ब्लैकमेल ने हुई मैं पुलिस को बताथा विए जिया? यह जो सर इधर भी आजर, पूट मारा सर, मेरे तो हालत खराव हो गएटाथी, सर. फिर मुँआसर निखल गेए, सर. सर यह देखे, सरी निधी दोपहर में शालीनी के घर गई थी, और सर एक गंटे में प्लॉट आई थी, यह देखे, सेम कपड़े, काम करो, जितने भी क्राइम सीन है, उन सब की फुटेज चेक करो, और देखो, निधी किस-किस में दिखाई दे रही है, जुरूर इसका कोई न कोई साथी है जिसने सारे क्राइम किये है, सब्सक्राइब करें देखे, उन सारे एरियास में यह बाइक पे जो कपल है, वो निधी को फॉलो करता है, और हर बार बाइक अलग-अलग हो किये, सर, मैंने यह सारे नंबोर्स चख किये, सारे यह फेक है, और हो एक अपयर एत्वा पर दुक्रिट गयं कि एक घेली कुईब अगर शहयाने लेकिन हर स्मार्टनेस करोती है, और तिर एक स्पयरी डेट आज की है, तेरा गराज है ना और तू अपनी इस गल्फेंड अनू के साथ मिलकर बात लूट करता है और हर लूट हर क्राइम के लिए इस्तेमाल करता है ना बहुत सार चोरी का माल मिला तेरे गराज से और वो निदी तेरे लिए तार्गेट ढूंती थी ना तीको मारा तुने सब सच है लेकिन निदी को हमने नहीं मारा है सर वो तो मेरी दोस्त थी हाँ मैसेज़िस पड़े मैंने उसके उससे लग्पभा इस पॉरम ने तुझे किंटनाप किया है तुम दोनों मिलके उसे बेवकूफ बना रहे थी है ना नहीं सर आज हम एक लूट करने थी हम निदी के आत्री पार जी सर पक्का ये संजे जाने क्या होगा कब से लाइन मारा था वो उस पर इंफाक्ट मेरे एक महिने का रेंड भी माफ कर दिया था उसमें क्योंकि मैंने उसका गिफ्ट निदी के बेडरूम में रख दिया था इसलिए तु अगर मेरा एक काम कर देगी ना तो तेरा पूरे महिने का किराया माफ है शरम नहीं आते अपने दोस के साथ ऐसे करते हुए यह संजे जान निदी को नहीं मार सकता क्योंकि निदी ने कुछ संजे को मारा था यहना हमने भी नहीं मारा है सर निदी को सफोल कि करते हरे निदी यहाई लृफियाँ पूर्ल जैसे है सर्थी निदी की फोल्च माणोड़ यहा नहीं त्रणे सिरह लिए रटोड़ यह तो जैसे त्रणे मारने के लिए थ्र्रोग नािफा निदी क्लिए दवाल का है इसे यह तरो फिज भू निदी का फोन ट्रे Sum बीच में ही कही गाया भूई है, यह संजय जाके घर और पॉलिस्टेशन के बीच के जितने भी CCTV है, जिला चेक करो, देखो कहां से गाया भूई है भूई है, सरी देखी, एक से प्रॉब्लम यह है कि गाड़ी कासी दूर है, नमबर प्लेट क्लियर नजर नहीं आता, सर मैंने टाइमिंग चेकी निदी के CDR से, ये कार में बैठने के कुछ मिनिट बाद ही उसका फोन बंद हो गया, ये निदी तुरंत इसकी कार में बैठ गई है, लगता है इस आदमे को अच्छी तरह से जानती थी, तभी इतने स्ट्रेस के बावजूर्द है इसकी कार में बैठ पुड़ा और पूसरा हाँ बस एदेखों ये बच्चा ये ड्राइवर साइड में है, शायद इसने अदमी को देखाओ, साब शकल तो फूरी तरह से याद नी है लेकिन हा उसमें टोपी पहनी भी थी, टोपी पे चिडिया बनी होई थी, चिडिया पाइखा ये हाँ साब आज था इसे ही था ? इटा अप्या अएज नहीं साब साब अएज नहीं साब साब रखो अएजिया गुपता सर इस सकेच को आज पास सभी पोली स्टेशन में सर्कूलेट ठोड़ा अलगसा है किसी आप का logo है देखो कोई पहचानता है प्रकष्या के प्रोड़क्शन का है, सरे उनका कम्पणी का लोग है, जब मैं उनको अरेस्ट करने का था तब ये लोगो की कैप उनके मॉनिटर पे मैंने देखा था पक्का, हाँ सर, तो फिर तुमारे पास उसकी डिटेल्स भी होगी, जी, उसका अड्रस लेकर हो, ओके सर छोड़िये, सर छोड़िये उसमे, सर बताएए मैंने किया क्या है देखें, इंस्पेक्टर, आप लोगों के पास मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है और एसे नाइफ दो बहुतों के पास होते हैं गलत फ़िमी है तेरी, कि तेरे खिलाफ हमारे पास कोई सबूत नहीं है बहुत सबूत हैं, जिस दिन निधी का मर्डर हुआ, उस दिन तेरी और निधी की दोनों की कॉल लोकेशन निकाली है, हमने एक एरिया की है और दूसरा तेरी वो कार, जिसमें तुने निधी को लिफ्ट दी थी वो गाड़ी जो तुने आनन फाने बेच दी वो सी सी टी में कैप्चर हूई है, तीसरा वो लड़का, उसने सड़क पर तुझे और निधी को साथ में देखा था मैंने उसे काटने दिये हैं नहीं, वहाना कनफेशन, क्यों शर्मा, वेल सर, अल्मोस्ट, अब पूरी बात मता, बोल निधी का वाइरल वीडियो देखा और लोगों की कमेंट्स भी, कैसी लटकी का तो, एक्शली सर, लोगों की रेव वीडियो देखने की फेंटेसी होती है, और निधी को मैं पहले से जानता था, काफी वहार मिली थी मुझे, और ओडिशन भी दिये थे, कुछ शोज और मॉ मैं चाना? Oh, hi. What's wrong? कहां जा रहिए? मुझे पुलिस टेशन जाना है. What? Sit. I can help. Come here. Saab, भूल लेलो, Saab. Saab, भूल लेलो, Saab. Saab, भूल लेलो, Saab, भूल लेलो, Saab. Are you? मैं प्रस्टी की स्टार बना दूँगा. मैं बाड्लिंग करने आई हूँ. मुझे उतरना बाड़ी रोकी. मुझे उतरना बाड़ी रोकी. हाँ, बाबा, चिल, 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 रोक रहूँ. Okay, okay, Baba, चिल, चिल. Pooja, अब इसकी एक वीडियो बनाओ. मार्क आते वे, हर एंगल से. और आउ की सारी साउंड्स आनी चलिया. मीता की एक कंप्लेंट ने पंकच की जिद्दगी को पलट कर रख दिया था. उसने अपना पैसा काम दोनों खो दिया. जबकि मीता पंकच के हर गलत धंदे में शामिल थी. मीता की एक गलती ने पंकच को इतना डेस्परेट बना दिया था कि वो पैसे के लिए कुछ भी कर सकता था. और इसी डेस्परेशन के चलते उसने निधी का कतल किया. वही अनूर परव ने सोच समझ कर जाल बिच्छा कर निधी को यूज किया. इसलिए बहुत जरूरी है कि हम अपने जिंदगी में अपने आसपास की लोगों का और अपने कर्मों का सोच समझ कर चुनाव करें. तो चलिए अब मैं दिव्यांका त्रपाथ ही दहया लेती हूँ आपसे विदा. फिर मिलूंगी क्राइम पेट्रोल सतर के एक सच्छे नए एपिसोड के साथ आप अपना ख्यार रखी और सुरक्षित रहिए। जैहिन!